क्या ICC फिक्सिंग कर रहा है? जी हाँ, ऐसा सच में हो रहा है। यकीन नहीं हो रहा? मैं बताऊंगी आपको। Hello and welcome to CG news. मेरा नाम है मानसी और आप देख रहे हैं क्रिक स्कूप। ICC जिनका काम ही फिक्सिंग को रोकना है, अगर वो खुद ही फिक्सिंग करने लग जाएंगे तो फिर क्या होगा? ये तो वही बात हो गई कि बिल्ली को दूध की रखवाली करने को बोल दिया गया है। इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे मैं किस तरह की फिक्सिंग की बात कर रही हूँ, अगर आप भी मेरी तरह क्रिकेट क्रेजी फैन हैं और आपको भी क्रिकेट का असली ज्ञान चाहिए तो आप सही जगह पे हैं। इसलिए अभी के अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले और हाँ, जब इतना सब कुछ कर ही दिया है तो लाइक भी कर दे। मैं यहाँ पर बात कर रही हूँ शेड्यूल फिक्सिंग की। क्या होती है शेड्यूल फिक्सिंग, मैं बताती हूँ आपको। इस बार T20 world cup में 20 टीम्स खेलेंगी। टूर्नामेंट बड़ा ना हो जाए जिसके कारण 5-5 टीम्स के 4 अलग-अलग ग्रुप्स बनाए गए हैं और इन ग्रुप्स में किस टीम का मुकाबला किसके साथ होगा वो डिसाइड करने के लिए ICC कंडक्ट करती है ड्राफ्ट सिस्टम, जिसमें वो ड्रॉ निकालती है। बट ऐसा कोइंसिडेंस हर बार कैसे पॉसिबल है कि इंडिया और पाकिस्तान हमेशा इस ड्राफ्ट सिस्टम के थ्रू एक ही ग्रुप का पार्ट होते हैं? यार मुझे तो इसमें कुछ झोल लगता है। इस साल भी इंडिया और पाकिस्तान को एक ही ग्रुप में रखा गया है। रीजन ऑब्वियस है कि इन दोनों के बीच मैच हो, जिससे साफ-साफ पता चलता है कि ICC शेड्यूल फिक्स करती है जिससे हर टूर्नामेंट में कम से कम एक बार भी इंडिया और पाकिस्तान के बीच मैच जरूर हो। और इस T20 world cup में वो मच अवेटेड मुकाबला होने वाला है 9 जून को। ICC का इंडिया और पाकिस्तान को एक दूसरे से भिड़वाने का रीजन साफ है। Compare to any other match, India और पाकिस्तान के मैच को मैसिव ऑडियंस व्यूअरशिप मिलती है, इसलिए ICC जानबूझकर इन दोनों टीम्स को एक ही ग्रुप में रखती है। अच्छा, इतना भी क्यों खास है इन दोनों के बीच का मुकाबला? दरअसल 2008 मुंबई अटैक के बाद इंडिया और पाकिस्तान के बीच कोई सीरीज ना होने का फैसला हुआ था, लेकिन बीच में रिश्ते सुधरे और 2012 में इंडिया ने एक सीरीज होस्ट किया था, बट उसके बाद रिश्ते फिर से खराब हो गए, जिसके बाद कोई सीरीज नहीं हुई। अब इंडिया पाकिस्तान के साथ बस ICC और एशियन टूर्नामेंट्स में ही खेलती है, इसलिए ICC मौका ना छोड़ते हुए अपने टूर्नामेंट्स में इन दोनों पड़ोसियों के बीच मैच करवाती है और मुकाबला होता भी उतना ही मजेदार है। उम्मीद करते हैं इस बार का मुकाबला भी उतना ही जोरदार हो। आपकी इस पर क्या राय है बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। और जैसा कि हम सब जानते हैं अभी आईपीएल चल रहा है, तो आपको क्या लगता है इस आईपीएल सीजन कोई टीम 10 विकेट से मैच जीत सकती है या नहीं? बताइए अपना ओपिनियन स्पोर्ट्स बाजी के स्टैट्स प्रो पर। Download the app from the link given in our bio. Use code TBC200 to get a free mega league ticket now. और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए क्रिकेट ज्ञान को अभी के अभी सब्सक्राइब करें, क्योंकि यही मिलेगा क्रिकेट का असली ज्ञान।